वो हमेशा लोगों की आंखों का तारा बना रहा और दुनिया के सारे सेलिब्रिटीज में से वो सबसे ज्यादा चहीता रहा। स्वागत है आपका watchmojo.com में और आज हम बात करेंगे Michael Jackson के top 10 moments के बारे में। इस लिस्ट के लिए हमने Michael Jackson के जीवन के सबसे महत्वपूर्ण, यादगार और iconic moments चुने हैं। पॉप music का बादशाह जितना टैलेंटेड था उतना ही कंट्रोवर्शियल भी था और आज के इस काउंटडाउन में हम उनके करियर के उतार चढ़ाव के बारे में बात करेंगे।
I ask all of you to wait and hear the truth before you label or condemn me. Don't treat me like a criminal, because I am innocent.
Number 10, the Jackson 5। बस यहीं से mj की शुरुआत हुई थी। उनके सुहाने सफर की ये शुरुआत बहुत ही अनोखी थी। 1964 में the jackson 5 को बनाया गया। गैरी, इंडियाना, जैकी, टीटो और जर्मेन जैक्सन इस बैंड के फाउंडिंग मेंबर्स थे। इस बैंड को मार्लन और माइकल ने बाद में ज्वाइन किया था। इन 5 लोगों ने मिलकर कमाल कर दिया। मोटाउन रिकॉर्ड्स के लिए 1969 में गाया और उसी साल I want you back इस गाने ने भी धूम मचा दी थी। इस गाने ने अपना नंबर 1 मुकाम हासिल कर लिया था और फिर जैक्सन ब्रदर्स एक जाना माना नाम बन गए और सबसे खास नाम था एक फ्रेश वॉइस का जिसका नाम था Michael.
Yeah, she knows what she's doing. She's super bad now. She's here to really blow your mind.
Number 9, the baby and the balcony. 21वीं सदी की सबसे बड़ी सेलिब्रिटी हेडलाइन Michael Jackson के बारे में थी, जिन्होंने अपने हाल ही में जन्मे छोटे बेटे को बड़ी ही गैर जिम्मेदारी से 3 मंजिला ऊपर की खिड़की पर लटका दिया था, जिसकी वजह से वो खबरों में छाए रहे। ये स्टंट बर्लिन के होटल एल्डॉन में हुआ था और वो माइकल का तीसरा बच्चा था, माइकल प्रिंस 2। उस बच्चे को इतनी निर्दयता से खिड़की में टांगने से पहले ये अटकलें लगाई जा रही थी कि शायद माइकल तीसरी बार पिता बने हैं, पर इस हादसे के बाद इन अटकलों को लेकर सारा डाउट क्लियर हो गया।
Number 8, हादसे में जल चुके थे mj। 1984 में पेप्सी के लिए एक एडवर्टाइजमेंट शूट करते वक्त किसी पटाखे की शूट पर एक्सीडेंट की वजह से जैक्सन के बाल जल गए थे। यह हादसा तब हुआ जब माइकल 25 साल के थे और अपने करियर के सबसे कामयाब दौर का मजा ले रहे थे। बिली जीन्स के परफॉर्मेंस के वक्त उनका स्कैल्प काफी जल चुका था। कहते हैं वो सेकेंड डिग्री बर्न था। इतने खतरनाक हादसे के बाद भी पता नहीं कैसे पर माइकल एकदम शांत थे। ये हादसा उनके करियर के शिखर पर हुआ था। उस साल माइकल को 8 ग्रैमी अवार्ड मिले थे। उनकी चुप्पी सबके लिए एक सवाल बन गई थी। Number 7, lisa marie presley और वो kiss. Michael Jackson की मरी प्रेस्ली के साथ शादी बहुत ही थोड़े समय तक टिकी और उस रिश्ते में अपनी कंट्रोवर्सी भी थी।
What do I love the most about him? Everything. He's amazing. I really admire him. I respect him. I admire him. I'm in love with him.
1994 में डोमिनिकन रिपब्लिक में इन दोनों ने चुपके से शादी कर ली थी। उनका पहला पब्लिक अपीयरेंस MTV VMA में हुआ था, जहां उन दोनों ने कई लोगों के सामने एक दूसरे को कुछ इस तरह से kiss किया कि वो खबरों में छा गए। उन दोनों का साथ कुछ ज्यादा दिन नहीं चला। 1996 साल के शुरुआत में प्रेस्ली ने डिवोर्स केस फाइल कर दी। ये सब इतनी जल्दी खत्म होगा ये किसी ने सोचा नहीं था।
Lisa Marie Presley and Michael Jackson have been married for almost 20 months, rather longer than some predicted.
Number 6, plastic surgery और skin color चेंज किया।
When people make up stories that I don't want to be who I am, it hurts me.
अगर plastic surgery के ओवर यूज का पोस्टर देखना है तो Michael Jackson की फोटो देखिए। भले ही माइकल ने सिर्फ 2 बार सर्जरी की बात कबूली और दोनों बार सर्जरी नाक की थी ये बताया था, पर आंखों को दिखने वाला सच कुछ और ही था। उनका फिजिकल अपीयरेंस इस बात को झुटलाता था।
According to published reports, Michael's first rhinoplasty occurred after he broke his nose in 1978 while shooting The Wiz.
पर लोगों को सबसे ज्यादा अचंभा जैक्सन के skin color बदलने के बाद हुआ। जैक्सन विटिलिगो नाम के स्किन डिजीज से पीड़ित थे, जो कि स्किन पिगमेंटेशन से रिलेटेड था। इसीलिए जैक्सन ने खुद को पूरा ही ब्लीच कर लिया, जिससे उनका नेचुरल कलर ही चेंज हो गया।
Are you bleaching your skin? And is your skin lighter because you don't like being black?
Nice to meet you.
<laughs> It's nice to meet you as well.
Nice to meet, a nice, beautiful interview.
Number 5, Martin Bashir.
फरवरी 2003 में living with Michael Jackson interview 50 million लोगों ने देखा था, जिसमें सबसे ज्यादा लोग यूएस और यूके के थे। बशीर ने उस शो में जैक्सन के चेंजिंग अपीयरेंस पर ज्यादा फोकस किया। इसमें जैक्सन ने कुछ शॉकिंग सच बताए। उन्होंने ये माना कि उन्होंने छोटे बच्चों के साथ नजदीकी संबंध बनाए। इस खुलासे के बाद कुछ फाउंडेशंस कानूनी मुसीबत में फंस गई थी।
I slept on the floor. I wasn't sleeping bag?
No, you packed the whole rest of blankets on the floor.
पर इस इंटरव्यू के बाद बशीर को भी बख्शा नहीं गया। क्रिटिक्स ने इसे बशीर के येलो जर्नलिज्म का गलत इस्तेमाल कहा और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर उनकी इमेज खराब करने का इल्जाम भी लगाया।
The world needs a man who's 44, sleeping in a bed with children.
No, you're making it, No, you're making it all wrong.
Well, tell me, help me.
Because what's wrong with sharing a love?
With those words, Michael Jackson's attorney ended the case in chief.
Number 4, the child abuse trial.
50 witnesses over 15 days testified in Jackson's defense.
Michael Jackson की जिंदगी का सबसे कंट्रोवर्शियल साल 2005 था। चाइल्ड मॉलेस्टेशन के जुर्म में जैक्सन पर केसेस दर्ज हुई थी। हालांकि जैक्सन उन सभी चार्जेस में दोषी नहीं पाए गए, पर बदनामी के दलदल से वो बच नहीं पाए। 1993 में भी 13 साल के लड़के के साथ मॉलेस्टेशन करने का आरोप लगा था।
This is what I have to endure to prove my innocence, my complete innocence. So be it.
इस मसले को आउट ऑफ कोर्ट सेटल किया गया, पर मीडिया ने दूसरी बार ऐसा नहीं होने दिया। कहते हैं कि माइकल के करियर की ढलान यहीं से शुरू हो गई थी।
The accuser and his brother spent 90% of the nights between February and March of 2003 in Michael Jackson's room. So if he's intoxicated 4 out of 7 nights, then 50% of the time that he's with those kids, he's intoxicated. I thought that was really big.
Number 3, thriller. Jackson को अपनी जिंदगी में एक मुकाम तक ले जाने वाला ये वो हसीन पल था।
It's close to midnight. Something evil's lurking in the dark.
Thriller 30 मार्च 1982 में रिलीज हुआ। ये माइकल का छठवां सोलो एल्बम था और शायद बहुत इम्पोर्टेंट भी। ये एल्बम अब भी बेस्ट सेलिंग एल्बम का इतिहास बना चुका है और ये आज भी post disco blend of R&B, pop और फंक music के लिए जाना जाता है। साथ ही में इसके प्रमोशनल टूल के लिए भी ये बहुत फेमस हो गया था। ये एक मिसाल बन चुका है। दुनिया में Michael Jackson से पहले ऐसे एक्ट किसी ने नहीं किए थे।
My God, can't believe what I saw as I turned on the TV.
Number 2, the king of pop अब नहीं रहा।
Breaking news now on Fox News Channel. The Los Angeles Times and the Associated Press are now reporting Michael Jackson has died in Los Angeles this afternoon.
25 जून 2009 को Michael Jackson की 50 साल की उम्र में मौत हो गई। जैसे ही जैक्सन के मौत की खबर ऑनलाइन डाली गई, बहुत सी बड़ी बड़ी वेबसाइट्स इंटरनेट ट्रैफिक की वजह से क्रैश हो गई थी। साथ ही में जैक्सन की अंतिम यात्रा को दुनिया में ऑनलाइन सबसे ज्यादा देखा गया। ये इतनी भारी संख्या में देखा गया कि वो इवेंट ऑनलाइन दुनिया के लिए इतिहास बन गया। हालांकि उनके कैरेक्टर पर काफी सवाल उठे थे, पर उनके जाने का दुख फैंस की आंखों से छलक रहा था। पर ड्रामा यहीं खत्म नहीं हुआ था। जैक्सन के पर्सनल फिजिशियन कॉनराड मुरी को 2 साल जेल में बिताने पड़े, क्योंकि उनकी प्रिस्क्राइब की गई दवाई के ओवरडोज की वजह से जैक्सन की मौत हुई थी।
We, the jury in the above entitled action, find the defendant, Conrad Robert Murray, guilty of the crime of involuntary manslaughter.
इससे पहले कि हम नंबर 1 पिक आपको बताएं, आइए देखते हैं कुछ honourable mentions.
He is Michael Jackson's favorite companion, and he is bound to be the object of a lot of affection. Did you bring the letter from your boss?
Also still featured is that Neverland flower clock. Michael bought the estate back in 1987 for $19.5 million.
Number 1, वो पहला मून वॉक। इसमें कोई शक नहीं कि वो एक आइकॉन थे और साथ ही में उन्होंने काफी ट्रेडमार्क बनाए। वो खुद से कुछ ज्यादा ही प्यार करते थे, शायद यही वजह थी कि वो विवादों में रहते थे। पर सबसे सेंसेशनल बात हुई मार्च 25, 1983 में। बिली जीन के वक्त स्पेशल परफॉर्मेंस टीवी पर देते वक्त जैक्सन ने पहली बार मून वॉक किया था, Motown 25 yesterday today forever show के लिए। हम सब ने उन्हें कॉपी करने की कोशिश की, कुछ तो काफी हद तक कामयाब भी हुए, पर उनसे अच्छा मून वॉक कभी कोई नहीं कर पाया।
क्या आप हमारी लिस्ट से सहमत हैं? क्या हमने कोई मोमेंट मिस किया है?
In no way do I think that I am God, but I do try to be God-like in my heart.
ऐसे ही सेलिब्रिटी से जुड़े top 10 फैक्ट्स के लिए Subscribe करें watchmojo.com।
So let me hold you tight and share up together, better.